हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपनी चैनल Jyoti making में। मैं ज्योति आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आप सबको बहुत ही सुंदर सा ट्रिक बताने वाली हूँ। यदि आप स्वेटर बनाते हैं तो ये वीडियो एक बार ज़रूर देखिएगा। आज मैं v gala में जो ये चोटी बनाया जाता है ये बीच में, ये आज मैं आपको बताने वाली हूँ। ये सीधी साइड से और उल्टी साइड से कैसे बनाया जाता है। ये मैं ये जो स्वेटर का जो v gala बनता है इसका मुख्य भाग ये चोटी होता है। यदि ये चोटी आपको गलती हो जाएगा तो ये स्वेटर का गला खराब हो जाएगा। इसका मैं सही तरीका आज मैं आपको बताने वाली हूँ, ये चोटी कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले क्या करना होता है, आप इस साइड और इस साइड और बैक साइड, ये तीनों साइड आप जितना फंदा डालना चाहते हैं उतना फंदा आप ले लीजिए। एक साइड और दो साइड और तीसरी साइड, ये तीसरी तीनों साइड आप फंदा जितना लेना चाहते हैं उतना आप ले लीजिए। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि जितना फंदा आप इस साइड ले रहे हैं उतना ही फंदा आपको इस साइड भी लेना है। दोनों साइड बराबर करके फंदा लेना है। जितना फंदा इस साइड उतना फंदा इस साइड, दोनों साइड बराबर फंदा लेना है। बीच में जो ये एक फंदा ये बीनते समय रखा जाता है, ये बीच वाला इस बीच में सिलाई पर डाल देना है। आप एक सिलाई पर भी ये तीनों साइड का फंदा आप ले सकते हैं, और नहीं तो ये दो सिलाई पर या तीन सिलाई पर आपको जैसे सुविधा हो आप ये फंदा पहले उठा लीजिए ये स्वेटर से। मैं एक ही सिलाई पर ये फंदे डाल के ये बीच में आपको चोटी बनाना बताऊंगी। तो चलिए दोस्तों, मैं स्टार्ट करती हूँ आपको ये चोटी बनाना। मैं दूसरी स्वेटर में आपको ये चोटी बनाना बता रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, इस ये स्वेटर पे मैं फंदे डाल दी हूँ। मैं एक दो सिलाई यहाँ पर फंदे डाली हूँ, एक इस साइड और एक इस साइड, और ये मैं बैक साइड जो है ये मैं इसी सिलाई यहाँ पर डाल दी हूँ फंदे। अब मैं यहाँ एक सिलाई मैं यहाँ बना ली हूँ और दूसरी सिलाई में ये मैं चोटी यहाँ डालना आपको मैं बता रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैं यहाँ एक सीधा और एक उल्टा से मैं बॉर्डर बना रही हूँ। आपको जो बॉर्डर पसंद है, बहुत बॉर्डर बहुत टाइप के आते हैं, आपको जो बॉर्डर पसंद है वो बॉर्डर आप डाल सकते हैं। इसमें मैं एक सीधा और एक उल्टा बॉर्डर बनाई हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये बीच वाला भाग जो ये है, दो दो फंदे के बाद ये तीसरा फंदा जो है ये बीच वाला चोटी है। तो क्या करना है, एक फंदे को मैं ये सीधा है तो इसे मैं यहाँ सीधा बना लेती हूँ।
एक फंदे को मैं यहाँ सीधा बना लेती हूँ। अब मैं धागा को इस साइड ही रखना है और ये, ये, ये फंदा जो है, ये फंदा जो है, ये बीच वाला फंदा है, चोटी बनाना है इसको। तो इस फंदे को इस सिलाई पर ऐसे करके डाल देना है और ये बीच वाला फंदा को ऐसे करके निकाल लेना है। फिर ये इस साइड जो मैं इस सिलाई पर फंदे निकाली थी उसको इस पर डाल देना है और ये जो बीच वाला भाग है, ये बीच वाला फंदा जो है इसे इस तरह से सीधा कर देना है। ये उल्टा था, इस साइड से था, इसे इस साइड से सीधा कर देना है। ये देखिए दोस्तों, ये सीधा हो चुका है। अब क्या करना है, ये एक फंदा और इस साइड का फंदा मैं इस साइड डाली थी, वह दो फंदा और एक इस साइड का फंदा, यानी ये तीन फंदा को एक कर देना है। और ये धागा को पीछे ही रखना है और तीन फंदे को एक कर देना है। ये देखिए दोस्तों, ये तीन फंदे को मैं यहाँ एक कर दी हूँ। अब क्या करना है, अब ये सीधा है तो इसे सीधा बना लेना है। फिर ये धागा आगे करके एक फंदे को उल्टा बनाना है। आप जो डिजाइन दे रहे हैं वो डिजाइन आप दे सकते हैं। मैं यहाँ एक सीधा और एक उल्टा फंदे डाल रही हूँ। मैं इस तरह से बॉर्डर बना रही हूँ। आपको जो बॉर्डर पसंद है आप वो बॉर्डर डाल सकते हैं। बस बीच में ध्यान रखना होता है, यहाँ चोटी बनाते समय एक फंदे इस साइड का लेना है और एक फंदे इस साइड का, और ऊपर से ये चोटी वाले फंदे को सीधा करके उस पर रख देना है और तीनों फंदे को एक कर देना है। बस यहाँ ध्यान रखना है। अब मैं यहाँ ये पूरी सिलाई मैं कंप्लीट कर लेती हूँ और मैं फिर उल्टी साइड से आपको बीच में बताती हूँ कि क्या करना है और कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों, मैं ये सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। ये मैं उल्टी साइड से पुनः फिर बीच में आ चुकी हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये बीच वाला जो है ये चोटी है, ये v gala में जो चोटी बनाया जाता है ये बीच वाला भाग है। मैं बीच में आ चुकी हूँ और ये उल्टी साइड से है। एक फंदा इधर मैं ली हूँ, ये आप देख सकते हैं ये बीच वाला भाग है और ये एक फंदा इस साइड से और एक फंदा इस साइड से, दोनों साइड से यानी एक एक फंदा लेना है और ये तीनों को एक कर देना है। तो पहले क्या करना है, इस फंदे को मैं इस सिलाई पर ऐसे करके निकाल ली हूँ और ये फंदा जो है इसको ऐसे सिलाई से निकाल देना है। और ये जो फंदा मैं यहाँ सिलाई पर ली थी इसे मैं इस सिलाई पर डाल दी हूँ और ये जो मैं फंदा यहाँ ये फंदा जो यहाँ मैं नीचे में ली थी, इस फंदे को इस सिलाई पर ऊपर से ऐसे करके सीधा करके डाल देना है। ये देखिए दोस्तों, ये मैं यहाँ ऊपर से इस फंदे को यहाँ मैं डाल दी हूँ। अब मैं धागा को आगे कर लेना है। इसमें उल्टी साइड से धागा को पीछे नहीं करना है, उल्टी साइड से धागा को आगे ही रखना है। और दो और ये एक तीन, ये तीनों फंदे को एक कर देना है। ये देखिए ये चोटी हमारा बन चुका है। ये कितना सुंदर चोटी बना है। चोटी बनने के बाद ये धागा को मैं यहाँ खोल दूंगी, तब तक मैं यहाँ रहने देती हूँ। बस इसी तरह से आगे में क्या करना है, धागा को पीछे रखना है और तीन फंदे को एक कर देना है। और ये उल्टी साइड से धागा को आगे रखना है और तीन फंदे को एक कर देना है। बस इसी बात का ध्यान रखना है। इसी तरह आगे पीछे करते जाना है। आपको जितना बड़ा बॉर्डर बनाना है उतना बड़ा बॉर्डर बना सकते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मैं इतना बड़ा बनाई हूँ। आप इसी तरह आगे पीछे बॉर्डर बनाते जाइए और ये बीच का चोटी इसी तरह से बनते जाएगा। मैं एक बार फिर आपको आगे साइड से मैं बता रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैं सीधी साइड से फिर से मैं यहाँ बीच वाली चोटी के पास आ चुकी हूँ। अब मैं फिर मैं आपको दिखा रही हूँ बीच वाली चोटी कैसे बनाना है। तो धागा को क्या करना है, ये पीछे करना है। ये धागा को मैं यहाँ पीछे कर ली हूँ और ये एक फंदे को, ये बीच वाली चोटी है, ये जो है ये बीच वाली चोटी है और एक फंदा इस साइड से है और एक फंदा इस साइड से लेना है, यानी ये तीन फंदे को एक करना है। तो एक करने के लिए ये क-, क्या करना होगा, ये बीच वाला जो ये चोटी है इस फंदे को, इस फंदे को मैं यहाँ इस पर ऐसे निकाल ली हूँ और ये जो बीच वाला चोटी है इसे मैं इस तरह से ऐसे निकाल ली हूँ। और ये जो फंदा मैं इस सिलाई पर डाली थी इस फंदे को मैं फिर से इस सिलाई पर डाल दी हूँ और इस फंदे को, ये उल्टा फंदा है, इसे मैं फिर से सीधा कर देती हूँ। ये मैं इसे नीचे करके मैं सीधा कर रही हूँ। ये मैं सीधा कर चुकी हूँ। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, इसे मैं यहाँ सीधा कर ली हूँ। और ये एक फंदा और ये दो फंदे और ये तीन फंदे, ये तीनों फंदे को मैं ये धागा को पीछे करके एक कर लेती हूँ।
ये देखिए दोस्तों, ये मैं एक इसे कर दी हूँ। फिर ये जो मैं डिजाइन बना रही हूँ, एक मैं सीधा और एक उल्टा बना रही हूँ। तो इसे मैं एक सीधा और ये एक उल्टा मैं इस तरह से इसे बना रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये कितना सुंदर से ये चोटी बन चुका है। आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर ये सीधा चोटी बन चुका है। ये देखिए दोस्तों, ये बीच वाला चोटी, ये कितना सुंदर चोटी ये बन चुका है। ये चोटी आपको ज़रा सा भी गलती हो जाएगा तो पूरा स्वेटर ख़राब हो जाएगा, इसलिए आप ध्यान से चोटी बनाइए। जिस तरह से मैं आपको बताई हूँ बस उसी तरह से आप चोटी बनाइए। बहुत ही सुंदर से ये स्वेटर का गला का भी गला जो है ये बहुत ही सुंदर से बन के तैयार हो जाएगा। आप इसी तरह से ये चोटी बनाइए। यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आपको ये मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.